हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? मैं रिया राठौड़ एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ UP Exams Wallah यूट्यूब चैनल पर और उम्मीद करती हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे, आपकी स्टडी काफ़ी अच्छी चल रही होगी। आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए एक छोटा सा सेशन हम लोगों ने शुरू किया है जहाँ पर हम बहुत सारी अपडेट्स को जो है वो सीखते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक होने वाला है इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। आपने कहीं ना कहीं ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ा होगा कि एफ ए ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है या डब्ल्यू एच ओ की स्थापना कब होती है, अंकटाड का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, या फिर यूनाइटेड नेशन का ऑर्गेनाइजेशन कहाँ पर है, यूनाइटेड नेशन का फॉर्मेशन कब हुआ, या यूनाइटेड नेशन के जो ऑर्गन है वो कितने हैं, इस तरीके से तो सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे इस छोटी सी क्लास में। शुरुआत करते हैं शुरुआत करते हैं क्योंकि आप सब जानते हैं कि पढ़ते और सीखते हैं हम लोग बहुत कुछ है और समय हमारे पास जो होता है वो बहुत कम होता है। तो भाई ध्यान से देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा और क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन क्या रहा है कि उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन या नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। 4 अप्रैल 1949 को इसका फॉर्मेशन होता है। North Atlantic Treaty Organization NATO, NATO 4 April, fourth of April 1949 और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? Brussels Belgium, Brussels Belgium, Brussels Belgium. Member कितने हैं? मेंबर्स 31। 31 वाला मेंबर कौन सा है? फिनलैंड, फिनलैंड। और जेंस स्टोल्टेनबर्ग इस समय इसके क्या हो जाएंगे? हेड। तो नाटो का हेडक्वार्टर कहाँ पर हो गया? ब्रुसेल्स बेल्जियम, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष का मुख्यालय कहाँ पर है? तो सबसे पहले तो हमें फॉर्मेशन पता होना चाहिए। तो 11 दिसंबर 1946 U N I C E F, UNICEF, 11 दिसंबर 1946। इसीलिए हम लोग यूनिसेफ डे कब मनाते हैं? तो मैम इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को हम मनाते हैं। यूनिसेफ का हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा? New York, New York. आपको पता होना चाहिए कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद महिलाओं और बच्चों की हेल्प करने के लिए इसका फॉर्मेशन किया गया। पहले इसको जो जाना जाता था वो जाना जाता था United Nations International Children's Emergency Fund, United Nations, United Nations, United Nations International, International Children's, Children's Emergency, Emergency Fund, ये इसका पुराना नाम है।
पुराना नाम, पुराना नाम। लेकिन हम इस समय किस नाम से जानते हैं? तो इस समय हम जानते हैं यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड के नाम से। इमरजेंसी इस समय क्या कर दिया गया है? हटा दिया गया है। और कैथरीन रसेल इस समय क्या हो जाएगी? यूनिसेफ की हेड। तो यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ पर हो गया मैम? न्यूयॉर्क, बिल्कुल एकदम ठीक आंसर है ऑप्शन आपका ए। विश्व खाद्य कार्यक्रम डब्ल्यू एफ पी का मुख्यालय कहाँ पर है? Ottawa Canada, New York USA, Rome Italy या पेरिस फ्रांस। सबसे पहले तो हमें तो वर्ल्ड फूड प्रोग्राम के बारे में पता होना चाहिए कि भाई देखो इसकी स्थापना जो है वो 1961 में करी गई। World world food world food programme world food programme F A O के द्वारा, एफ ए ओ के द्वारा 1961 में इसका फॉर्मेशन किया गया, 1961 में फॉर्मेशन, ठीक है। और अगर हम हेडक्वार्टर की बात करेंगे तो जहां पर एफ ए ओ का हेडक्वार्टर है यानी कि रोम इटली, रोम इटली, ठीक है। अगर बात करते हैं एफ ए ओ की तो 16 अक्टूबर, 16 अक्टूबर 1945 को एफ ए ओ का फॉर्मेशन होता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का, और इसका हेडक्वार्टर भी कहाँ पर है? रोम इटली। इसीलिए 16 अक्टूबर को हम क्या मनाते हैं? World food day, world food day, ठीक है भाई। हाँ जी, तो आंसर आपका क्या बन गया? रोम इटली, बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर बन गया। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ पर है? Tokyo Japan, Lausanne Switzerland, Beijing China या फिर न्यू दिल्ली भारत। तो अगर हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति या आईओसी, 23 जून 1894, IOC international Olympic committee 23 जून, 23 जून 1894 को इसका फॉर्मेशन होता है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? तो मैम ल्यूसाने स्विट्जरलैंड, है ना, ल्यूसाने स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड। और इस समय इसके हेड कौन होंगे? हेड तो थॉमस बॉक, थॉमस बॉक, ये इस समय इसके हेड हो जाएंगे। तो आंसर आपका क्या बन गया? ल्यूसाने स्विट्जरलैंड, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर बन गया। अगला क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन या डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ पर है? World health organisation, world health organisation World health organisation सात अप्रैल 1948, सेवेंथ ऑफ अप्रैल 1948 को फॉर्मेशन हो जाएगा। हेडक्वार्टर कहाँ पर है? Geneva Switzerland, Geneva Switzerland. इसीलिए सात अप्रैल को हम क्या मनाते हैं? World health day, world health day. तो करेक्ट आंसर आपका क्या बन गया? करेक्ट आंसर आपका बन जाएगा जिनेवा स्विट्जरलैंड, यानी डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जिनेवा स्विट्जरलैंड। और सेकंड टेन्योर के लिए इसके हेड कौन बने हैं? तो doctor Tedros Adhanom. Next question आपकी स्क्रीन पर ये रहा, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का मुख्यालय कहाँ पर है? तो अगर हम बात करते हैं ICJ, international court of justice या आईसीजे, तो स्थापना कब होती है? 1945 के चार्टर से इसका फॉर्मेशन होगा और इसका जो हेडक्वार्टर है वो होगा कहाँ पर? हेग, नीदरलैंड। हालांकि आपको ये पता होना चाहिए कि यूनाइटेड नेशन के जो छह ऑर्गन है उसी में से एक हो जाता है इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस। तो हेडक्वार्टर कहाँ पर हो गया इसका? हेग, नीदरलैंड। जरा ध्यान से देखो, यूनाइटेड नेशन के जो सिक्स ऑर्गन है वो कौन कौन से हैं? तो सबसे पहला जो है वो होता है जनरल असेंबली, जिसको हम कहते हैं मैम यूएनजीए। सेकंड पर होता है आपका सिक्योरिटी काउंसिल, जिसको हम कहते हैं UNSC, United Nation Security Council. तो अगर आपसे यूएनएससी का हेडक्वार्टर पूछे तो न्यूयॉर्क अमेरिका बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है। यानी कि ये जितने भी ऑर्गन है इन सबका हेडक्वार्टर न्यूयॉर्क अमेरिका में है, सिर्फ एक को छोड़ देना इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, क्योंकि आईसीजे का मुख्यालय कहाँ पर होगा? हेग, नीदरलैंड। नेक्स्ट की तरफ हम चलते हैं। देखो जनरल असेंबली है, सिक्योरिटी काउंसिल है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, सेक्रेटरिएट है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल है, ट्रस्टशिप काउंसिल है, ठीक है। तो पांच का मुख्यालय न्यूयॉर्क में, लेकिन इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का मुख्यालय कहाँ पर हो जाएगा? हेग, नीदरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस का मुख्यालय कहाँ पर है? तो बात अगर हम आईएसए की करेंगे, इंटरनेशनल सोलर अलायंस 30 नवंबर 2015 को इसका फॉर्मेशन होता है कोप 21 में, यानी कि conference on parties 21, COP 21, Paris France, Paris France. अच्छा, इसका मेन एम क्या होता है? चाहे कितनी भी दूरी क्यों ना हो, लेकिन वहां तक हमको क्या पहुंचानी है? बिजली पहुंचानी है। तो आइए सन का सदुपयोग करें, इसका जो है वो मेन मोटो है या उद्देश्य है। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस एकमात्र इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जिसका हेडक्वार्टर अपने प्यारे भारत में है, यानी कि गुरुग्राम इंडिया, बिल्कुल एकदम ठीक आंसर है। अजय माथुर इस समय इसके क्या हो जाएंगे? हेड हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? एक होता है एडीबी, एक होता है एनडीबी। जब हम एडीबी की बात करेंगे, एडीबी 1966 को इसका क्या होता है? फॉर्मेशन। हेडक्वार्टर होगा मनीला फिलीपींस में। और हेड इस समय कौन है इसके? तो आप कहते हैं मैम असाकावा जो है ये इस समय इसके हेड हैं। और उपाध्यक्ष कौन है? उपाध्यक्ष तो नाम इनका क्या हो जाएगा? अशोक लवासा, अशोक लवासा, ठीक है। हाँ जी भाई, 1966 को ही फॉर्मेशन हुआ है इसका, पक्का? <laughs> चलो 1966 बिल्कुल ठीक है। 19 दिसंबर 1966। एक होता है हमारे पास क्या, NDB, new development bank. NDB जो है ये ब्रिक्स कंट्रीज का बैंक है, B R I C S, BRICS countries का क्या हो जाएगा, बैंक। 15 जुलाई 2014 को इसका फॉर्मेशन होता है, 15 जुलाई 2014। और शंघाई चाइना, शंघाई चाइना में इसका क्या है, हेडक्वार्टर, शंघाई चाइना एनडीबी का हेडक्वार्टर, ठीक है। और एनडीबी का जो नया मेंबर बना है वो कौन सा बना है, इजिप्ट। टोटल मेंबर कितने हैं, तो टोटल मेंबर हो जाएंगे नाइन। लेकिन हमसे एडीबी के बारे में पूछा है तो मनीला फिलीपींस एकदम आपका करेक्ट आंसर है, ऑप्शन आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन या जिसको हम आसियान कहते हैं, आसियान का मुख्यालय आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? आठ अगस्त 1967, A S E A N ASEAN, आठ अगस्त 1967 को इसका क्या होता है, फॉर्मेशन होता है बैंकॉक थाईलैंड में। लेकिन इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, जकार्ता इंडोनेशिया, जकार्ता इंडोनेशिया। आपसे पूछा जाए कि क्या इंडिया इसका मेंबर है, तो अपना प्यारा भारत इसका जो है वो मेंबर नहीं है, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा, जकार्ता इंडोनेशिया बिल्कुल ठीक आंसर है। अच्छा, आसियान में जो मेंबर हैं वो कौन-कौन है? थाईलैंड है, वियतनाम है, ब्रुनेई है, म्यांमार है, कंबोडिया है, लाओस है, इंडोनेशिया है, मलेशिया है, फिलीपींस है और इसके बाद सिंगापुर। और इसका जो इलेवेंथ मेंबर बना था वो बना था तिमोर लिस्ते। अच्छा, आप सभी को होमवर्क में बताना है कि आसियान कंट्रीज ने चाइना का मुकाबला करने के लिए एक एक्सरसाइज ऑर्गेनाइज करी है, उस एक्सरसाइज का नाम क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। वित्तीय कार्यवाही कार्यबल या एफएटीएफ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो बात अगर एफएटीएफ की होगी, 1989 में इसका फॉर्मेशन होता है। एफएटीएफ 1989 को इसका क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। और हेडक्वार्टर कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो मैम पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर है, headquarter Paris France, Paris France. तो करेक्ट आंसर क्या बन गया आपका, पेरिस फ्रांस। काम क्या होता है एफएटीएफ को? तो बेटा जो लोग काले धन को वैध बनाने की कोशिश करते हैं तो उनको रोकना, या फिर हम ये कह सकते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग को रोकना इसका मेन एम होता है या मेन काम होता है। हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा, पेरिस फ्रांस में। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है या इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर देखने को मिलेगा? 1919 में इसका फॉर्मेशन होता है, आईएलओ उन्नीस सौ उन्नीस। और हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर होगा? तो मैम वहीं पर जहाँ पर इतने सारे हेडक्वार्टर हम लोगों ने पढ़ लिए हैं, यानी कि जिनेवा स्विट्जरलैंड में, जिनेवा स्विट्जरलैंड में। अक्सर पूछा जाता है कि मजदूर दिवस कब मनाया जाता है, तो फर्स्ट ऑफ मई को जो है वो मजदूर दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन या फिर आईएमओ का मुख्यालय कहाँ पर है? इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन आईएमओ, 17 मार्च 1958, 17 मार्च 1958 किसका फॉर्मेशन हुआ? आईएमओ, आईएमओ। लेकिन हमसे तो हेडक्वार्टर जानना चाहता है ये, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? लंदन, यूके, है ना। हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? तो हेडक्वार्टर हो जाएगा इसका लंदन, यूके। ऑप्शन आपका ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का मुख्यालय कहाँ पर है? तो अगर हम बात करें आईएमएफ प्लस वर्ल्ड बैंक, ये पता होना चाहिए 1944 ब्रेटन वुड्स सम्मेलन से इनकी दोनों की क्या करी गई, स्थापना करी गई। और इस समय क्रिस्टालिना जॉर्जीवा ये आईएमएफ की हेड है और अजय बंगा इस समय डब्ल्यू बी या फिर हम बोल सकते हैं कि वर्ल्ड बैंक के हेड कौन हो जाएंगे? अजय बंगा। हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर? तो ma'am Washington DC, Washington DC. और वॉशिंगटन डीसी किस नदी के किनारे स्थित है? तो पोटोमैक नदी के किनारे स्थित है, पोटोमैक नदी के किनारे। तो आंसर आपका क्या बन गया? वॉशिंगटन डीसी बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर बन गया। अगला क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन या एससीओ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो अगर हम बात करते हैं एससीओ 15 जून 2001, एससीओ 15 जून, 15 जून 2001 को इसका क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। बीजिंग चाइना में इसका क्या हो जाएगा, हेडक्वार्टर। बीजिंग, बीजिंग चाइना में इसका क्या होगा, हेडक्वार्टर। टोटल मेंबर कितने हैं? आप कहेंगे मैम 9 मेंबर है। इंडिया पाकिस्तान इसके मेंबर कब बने? इंडिया एंड पाकिस्तान, पाकिस्तान तो आप कहेंगे मैम 2017। लेकिन इसका नया वाला मेंबर कौन बना है? ईरान इसका नाइन्थ मेंबर बना है, ईरान। इतना आप सबको ध्यान रखना है। शंघाई, बीजिंग चाइना एकदम करेक्ट आंसर है। एनडीबी का शंघाई चाइना में हेडक्वार्टर था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन यानी कि नासा का मुख्यालय कहाँ पर है? जैसे हमारे यहाँ पर इसरो है ना, 15 अगस्त 1969 को फॉर्मेशन होता है, वैसे ही अमेरिका की स्पेस एजेंसी का नाम क्या हो जाएगा? नासा। ठीक है, एन ए एस ए। अक्सर पूछ लेता है भाई नासा का फॉर्मेशन कब हुआ? 29 जुलाई 1958 को, 29 जुलाई 1958 को। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? तो बेटा जी वॉशिंगटन डीसी ना, हाँ जी, तो हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? वॉशिंगटन डीसी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष या जिसकी हम बात करते हैं यूएनएफपी। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, क्वेश्चन में लिखा है यूएनएफपी यानी यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड, तो कहीं सोचना ही नहीं है, इन्होंने यूनाइटेड नेशंस पॉपुलेशन फंड बोला है, तो मैम इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? न्यूयॉर्क यूएसए में। अच्छा 1960, हाँ जी बिल्कुल, तो यूएनएफपी या फिर हम बोल सकते हैं यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड, तो हेडक्वार्टर इसका कहाँ पर हो जाएगा? न्यूयॉर्क यूएसए, बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है। अच्छा यूनेस्को का फॉर्मेशन कब होता है? तो आप कहते हो मैम 1945 को इसका फॉर्मेशन हो जाएगा, पेरिस फ्रांस में इसका क्या है हेडक्वार्टर, पेरिस फ्रांस में इसका क्या हो जाएगा हेडक्वार्टर। अच्छा यूनेस्को में कितनी हमारी हेरिटेज साइट शामिल हैं? तो आप कहते हैं मैम जो टेंजिबल साइट्स हैं वो 42 है और इंटेंजिबल की अगर हम बात करते हैं 15। यूनेस्को में हमारे दो शहर शामिल हैं, अहमदाबाद को 2017 में ऐड किया गया, जयपुर को 2019 में ऐड किया गया। रिसेंटली हम लोगों ने पढ़ा था कि city of literature Kozhikode Kerala, city of music Gwalior Madhya Pradesh, ये यूनेस्को के द्वारा घोषित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है खाद्य और कृषि संगठन एफएओ, बताया ना 16 अक्टूबर 1948 को 1945 को इसका क्या हो जाएगा? फॉर्मेशन हो जाएगा, है ना। एफएओ यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, FAO food and agriculture organisation. चलें, हाँ जी, 16 अक्टूबर 1945 को फॉर्मेशन हो जाएगा, 16 अक्टूबर 1945 को। रोम इटली में क्या है इसका हेडक्वार्टर? ऑप्शन आपका बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन यूएनडब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ पर है? तो अगर हम यूएनडब्ल्यूटीओ की बात करेंगे 1 नवंबर 1975, फर्स्ट ऑफ नवंबर 1975 को इसका फॉर्मेशन होगा। और इसका जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर है? तो हेडक्वार्टर इसका हो जाएगा मैड्रिड स्पेन। ऑप्शन आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, Madrid Spain. U N W T O United Nation World Tourism Organization, Madrid Spain. Next question आपकी स्क्रीन पर है, यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ पर है? United Nations environment programme. बेटा यूएनडीपी जब पूछे तो आपका आंसर क्या बनता है मैम? न्यूयॉर्क में, ठीक है। लेकिन यहाँ पर यूएनईपी की बात हो रही है तो सबसे पहले तो यूएनईपी का फॉर्मेशन हमको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। पाँच जून 1972, 5 जून 1972 को इसका क्या होता है फॉर्मेशन। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा? केन्या नैरोबी। ऑप्शन आपका बी बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, federation international de football association या फीफा का मुख्यालय कहाँ पर है? 21 मई 1904, 21 मई 1904 को इसका फॉर्मेशन होता है फीफा का।
फीफा। और फीफा का हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा? ज्यूरिख, स्विट्जरलैंड। ऑप्शन आपका डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन, यानी कि अगर हम बात करते हैं अंकटाड का मुख्यालय कहाँ पर है, तो भाई अंकटाड 1964 में इसका फॉर्मेशन होता है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा? जिनेवा, स्विट्जरलैंड। बिल्कुल एकदम आपका ठीक आंसर है अंकटाड। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ज्यादा हो गया क्या बेटा? हमें फॉर्मेशन पता होना चाहिए ना, क्योंकि डेट हो सकता है मैं भी फॉर्मेशन पूछ ले आप लोगों से। तो अगर हम वर्ल्ड बैंक की बात करेंगे, वॉशिंगटन डीसी 1944 ब्रेटन वुड्स सम्मेलन से इसकी क्या होती है? स्थापना होती है। अगला क्वेश्चन है, विश्व शतरंज महासंघ या फिडे का जो मुख्यालय है ये आपको कहाँ पे देखने को मिलता है? तो मैम ल्यूसाने या लॉजेन, स्विट्जरलैंड, बिल्कुल एकदम ठीक आंसर है ऑप्शन आपका बी। विश्व आर्थिक मंच या W E F world economic forum, तो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की अगर हम बात करेंगे तो कोलोगनी, जिनेवा, स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ या आईयूसीएन का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर है? आईयूसीएन, आईयूसीएन, ठीक है, IUCN International Union for Conservation of Nature, IUCN 1948 को इसका फॉर्मेशन होगा और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? ग्लैंड, स्विट्जरलैंड, ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो मैम ग्लैंड, स्विट्जरलैंड, ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन या डब्ल्यूएमओ का मुख्यालय कहाँ पर है? वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, 23 मार्च 1950, 23 मार्च 1950 वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर हो जाएगा? जिनेवा, स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विश्व डोपिंग विरोधी संस्था वाडा का मुख्यालय कहाँ पर है? तो वाडा का मुख्यालय कहाँ पर होगा? मॉन्ट्रियल, कनाडा। हाँ जी भाई, वाडा का मुख्यालय वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, यानी कि खेल भावना में या फिर खेल में जो आ, गलत पदार्थों का इस्तेमाल करते हैं तो उन पर प्रतिबंध लगाने का काम कौन करता है? वाडा करता है। और देश में कौन हो जाएगा? नाडा हो जाएगा, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी। आगे बढ़ते हैं, यूएनडीपी का मुख्यालय कहाँ पर है? यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, तो मैंने ऑलरेडी आपको बता रखा है यूएनडीपी का कहाँ पर होगा? यूएसए, और यूएनईपी का कहाँ पर हो जाएगा? केन्या, नैरोबी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद, United Nation Security Council UNSC 1945 को फॉर्मेशन होता है। मैम ये यूएन का ही क्या है? एक अंग है, यानी यूएन का ही एक पार्ट है। टोटल मेंबर कितने होते हैं? तो टोटल मेंबर हो जाते हैं इसमें पंद्रह, पांच परमानेंट होते हैं, दस नॉन परमानेंट होते हैं। परमानेंट जो होते हैं उनको हम याद रखते हैं किससे? एक तो रशिया है, और रशिया की अगर हम बात करते हैं तो फेस के नाम से हम इसको याद कर लेते हैं। एक रशिया हो जाएगा, फ्रांस है, अमेरिका है, चाइना है और इंग्लैंड है। आंसर आपका क्या बन गया? न्यूयॉर्क, यानी ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर बन गया। डब्ल्यू I P O यानी कि विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, या हम बोल सकते हैं वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो world intellectual property organisation. Answer आपका क्या बनेगा? जिनेवा, स्विट्जरलैंड, पक्का?
हाँ जी, जिनेवा स्विट्जरलैंड, बिल्कुल। ऑप्शन आपका क्या बनेगा? डी बिल्कुल एकदम आपका करेक्ट आंसर बनेगा, जिनेवा स्विट्जरलैंड। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ का मुख्यालय आपको कहाँ पर देखने को मिलता है? बेटा ये तो ऑलरेडी आपको पता है कि ल्यूसाने स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर मैम देखने को हमें मिल जाएगा। Stockholm International Peace Research Institute किस देश के पास कितने हथियार हैं, या हथियार खरीदने के मामले में कौन सा देश है जो कि टॉप पर है, हथियार को बेचने के मामले में कौन सा देश है जो कि टॉप पर है, इन सब की रिपोर्ट जो रिलीज करी जाती है वो सिप्री के द्वारा रिलीज करी जाती है। और सिप्री का जो हेडक्वार्टर है ये कहाँ पर हो जाएगा? स्टॉकहोम स्वीडन एकदम आपका करेक्ट आंसर है। विश्व व्यापार संगठन या डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय आपको कहाँ पर देखने को मिलेगा? तो डब्ल्यूटीओ एक जनवरी 1995, एक जनवरी 1995 को इसका फॉर्मेशन होगा और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो मैम हेडक्वार्टर हो जाएगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाई फुटबॉल परिसंघ का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो सबसे आसान है कुआलालंपुर मलेशिया। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप सबको कहाँ पर करना है? होमवर्क में, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन आप लोगों के सामने है इसका आंसर आप कहाँ पर करेंगे? होमवर्क में इसका आंसर आप सभी करेंगे। प्लस आपको मुझे ये भी बताना है कि रेड क्रॉस को अब तक कितनी बार नोबेल प्राइज मिल चुका है। मैं ये बोल रही हूँ हेनरी डुनेंट को कितनी बार मिला है, मैंने ये नहीं पूछा, मैंने पूछा इस संस्था को कितनी बार जो है वो नोबेल प्राइज से नवाजा जा चुका है। बाकी आप पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। बाकी डेली सुबह सात बजे आपका करंट अफेयर का सेशन भी होता है, तो आप करंट अफेयर के सेशन को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो यहाँ पर स्कैनर से आप क्या कर सकते हैं, स्कैन कर सकते हैं। बाकी C A by Riya ma'am भी आप सर्च करोगे तो मैं आपको मिल जाऊंगी, है ना, current affair by Riya ma'am. आज के सेशन को यहीं तक रखते हैं। आपको सेशन कैसा लगा प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। बाकी नेक्स्ट टॉपिक आप भी सजेस्ट कर सकते हैं कि हाँ मैम नेक्स्ट टॉपिक आप इस पर ले आओ। बाकी मुलाकात करते हैं अपनी अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो, स्वस्थ रहो, मस्त रहो, हंसते रहो, खिलखिलाते रहो और ऐसे ही सीखते रहो मेरे साथ और पूरी टीम के साथ। Thank you so much, bye bye, best of luck.